Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग pharmaceutics में अपना chapter number five pharmaceutical dosage form में हमारा चल रहा था sterile formulation, है ना। तो sterile formulation के अंदर दो टॉपिक थे मैंने बताया था, एक हमारा पेरेंटरल्स था जो हमने कवर कर लिया है, दूसरा हमारा है एक्चुअली इसको कहना चाहिए ऑप्थेल्मिक। दूसरा क्या होना चाहिए, इसे कहना चाहिए ऑप्थेल्मिक। ऑफ्थेल्मिक क्या होता है? ऑफ्थेल्मिक का मतलब यानी कि वो सारी ड्रॉप्स या दवाइयां जो हम लोग अपनी आंखों में डालते हैं। तो दो टॉपिक हैं इसके अंदर हमारे पास, केवल eye drops और eye ointment, ठीक है ना। तो इन दो को ही हम लोग कवर करेंगे। तो स्टार्ट करें, इसीलिए इसका हेडिंग है यहाँ पर ophthalmic preparation. ऑप्थेल्मिक, ऑप्था मतलब होता है आईज, आंखों में पड़ने वाले प्रिपरेशंस के बारे में बातें होने वाली हैं। तो क्या करें इंट्रोडक्शन में, ophthalmic preparation यानी कि आई प्रिपरेशन आर स्टेराइल, ये भी कैसी होती है? स्टेराइल होती है, इसीलिए हम लोग इसको sterile formulation के अंदर पढ़ रहे हैं, ठीक है। लिक्विड हो सकती है, सेमी सॉलिड। लिक्विड तो हमको पता ही है, सॉल्यूशन ड्रॉप्स वगैरह होते हैं। सेमी सॉलिड क्या होते हैं? ऑइंटमेंट वगैरह जो होते हैं। और solid preparation that may contain one और मोर सॉलिड, है ना, सेमी सॉलिड या सॉलिड दोनों हो सकते हैं, ठीक है, जो आंखों में डाले जाते हैं फिर पिघल जाते हैं वो। That may contain one और मोर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, एक या एक से ज्यादा एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर हो सकते हैं, यानी कि दवाइयां हो सकती हैं, ठीक है। Intended for application to the conjunctiva, इसका मेन जो टारगेट होता है वो कौन होते हैं? कंजक्टाइवा या कंजक्टाइवल सैक। कंजक्टाइवल सैक क्या कहना चाहिए एक्चुअली, हमारी जब आंख है इस टाइप से, ठीक है ना, तो ये जो यहां पर कैविटी सी रहेगी, ठीक है ना, इस आंख से होती हुई, उसको हम लोग कहते हैं कंजक्टाइवल सैक। और the eyelid, या हमारी आंखों की पलकों में कोई प्रॉब्लम है तो वहां उसके लिए भी हम लोग इसका दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। These product must be sterile, इनको स्टेराइल होना ही है, prepared under same conditions as same method as other parenteral preparation. तो यानी कि यहां पर कहीं फंस जाओ, भूल जाओ, तुम्हें पेरेंटल याद हो लेकिन ऑप्थेल्मिक का भूल जाओ, आई ड्रॉप का भूल जाओ, तो प्रिपरेशन के मेथड, तौर तरीके वो सारे यहां पे अप्लाई कर सकते हो जो तुमने पेरेंटल में इस्तेमाल किए हैं। सिंपल हो गया, ठीक है ना। अब टाइप्स ऑफ ophthalmic preparation की अगर हम बात करें बेटा, तो देखो यहाँ पर कई तरीके से लगभग बारह टाइप दे रखा है। eye drops हैं, आई लोशंस हैं, eye ointment है, ऑप्थेल्मिक इंसर्ट्स हैं, ठीक है ना, इंसर्ट्स डाल दिए जाते हैं, आंखों में डाल दिए जाते हैं, ठीक है। Contact lens and their solution, contact lens होते हैं उनके लिए एक सोल्यूशन खास तरह का प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है। Then suspension है, सोल्यूशन हो गया, सस्पेंशन हो गया, इमल्शन, ठीक है, ointment, gels, erodible inserts, non erodible inserts, काफी प्रकार के हैं। हमारे कोर्स में केवल क्या है, आई ड्रॉप है और eye ointment, दो ही चीजें पढ़नी है हमको, ठीक है, फिर आगे क्या कह रहा है, the most commonly employed ophthalmic dosage form are solution, suspensions and ointment. जो सबसे ज्यादा तुम लोगों ने देखा भी होगा, या तो सोल्यूशन होता है या सस्पेंशन होता है, डॉक्टर कहता है हिला के डालना, या ऑइंटमेंट जो ट्यूब होती है, आँखों में ट्यूब भर देते हैं, देखा है ना, तो ज्यादातर यही होते हैं, यही अप्लाई किए जाते हैं। Eye drop including solutions and suspension of active medicament for instillation into the conjunctival sacs. जो eye drops होते हैं इसके अंदर क्या होता है, ये सॉल्यूशन और सस्पेंशन हो सकता है। आई ड्रॉप या तो सॉल्यूशन हो सकता है या सस्पेंशन हो सकता है, और इसके अंदर एक या एक से ज्यादा एक्टिव मेडिकामेंट्स हो सकते हैं फॉर इंस्टिलेशन। इंस्टिलेशन मतलब आँखों में डालना, ठीक है, इनटू द कंजक्टिवल सैक, जिससे कि जब आँखों में डालते हैं तो अल्टीमेटली दवा जो है थोड़ा सा ऊपर कॉर्निया में धीरे से कंजक्टिवल सैक में होती हुई चली जाती है। आई लोशंस किसके लिए होते हैं? आई लोशंस का मेन पर्पस है irrigating and cleansing the eye surface. जो लोशंस होते हैं ना, जो आई लोशन ज्यादातर देखा होगा अखबारों में जो एड आता है लोशंस का आता है, कॉमन एड। कॉमन एड किसके आते हैं? लोशंस के, है ना, जो जनरल कोई मतलब एक तरह से हम कहते हैं ओटीसी प्रोडक्ट बना रखा है कि यार ड्रॉप डाल लो आँखें एकदम साफ हो जाएँगी, वो लोशंस होते हैं, केवल आँखों की सफाई का काम कर रहे हैं वो, ऊपर से जो गंदगी वगैरह है। तो इरिगेट मतलब पूरी तरह धुलाई करना, क्लींजिंग द आई सरफेस और फॉर इम्प्रेगनेटिंग आई ड्रेसिंग्स, या फिर जो आँखों की ड्रेसिंग सर्जरी के बाद होती है उसको करने के लिए यहाँ पे यूज होता है। eye ointment हो गए या आई क्रीम्स हो गए या जेल्स हो गए, इनके अंदर भी एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है for application to the lid margin and conjunctival sacs, ठीक है ना। तो आई लिड होना चाहिए एक्चुअली, यहाँ पे लिड लिखा है तो यहाँ पे पूरा लिख दें हम लोग आई लिड। आई लिड के ऊपर एक्चुअली कई बार कुछ इन्फेक्शन से हो जाते हैं तो उसके लिए होता है, और कंजक्टिवल सैक के लिए होता है। Contact lens solution to facilitate the wearing and care of contact lens. जो कॉन्टैक्ट लेंस हम लोग आँखों में लगाते हैं उसको फिर वापस से एक सोल्यूशन में रखना होता है, उसके लिए एक खास तरह का सोल्यूशन होता है। पैरेंटीरल प्रोडक्ट्स, ठीक है, पैरेंटीरल यानी कि इंजेक्शंस, क्या आँखों में इंजेक्शन लगते हैं? यस, आँखों में इंजेक्शन लगते हैं। इंट्राकॉर्नियल इंजेक्शन जो कॉर्निया में लगता है, इंट्राविट्रस जो इंजेक्शन जो विट्रल चैम्बर होता है वहाँ पे लगाया जाता है, या इसको इंट्राबल्बुलर इंजेक्शन भी कहते हैं। देन ऑप्थेल्मिक इंसर्ट्स, ये क्या होते हैं? ऑप्थेल्मिक इंसर्ट्स। अब इंसर्ट से आप लोगों को लगता है इंसर्ट, इंसर्ट का एक्चुअली हिंदी समझोगे तो क्या होता है, घुसा देना कहीं पर। तो क्या घुसा दे रहे हैं हम लोग, एक तरह का, ये देखो एक तरह का समझ लेते हैं हम लोग, टैबलेट टाइप की होती है लेकिन बहुत हैवी टैबलेट नहीं होती, बहुत महीन होती है ये, उसके बीच में दवाई होती है, उसको ले जा करके हम लोग इस तरीके से डॉक्टर की हेल्प से ये देखो आंख के पीछे यहाँ पे इस तरह डाल देते हैं, और फिर यहाँ से जो है दवाई जो है रिलीज होकर के आँखों में जाती रहती है, ठीक है ना। तो ये ऑप्थेल्मिक इंसर्ट्स होते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये कुछ जो खास तरह के टाइप्स थे ophthalmic preparation के, उसको हम लोगों ने क्या किया यहाँ पर समझने की कोशिश की है। इंसर्ट्स को लेकर कंफ्यूजन रहती है बच्चों में, उसका डायग्राम देके समझाने की कोशिश की है, ठीक है। तो ये सब भले याद ना करो, लेकिन जो आई ड्रॉप और eye ointment है वो पार्ट जरूर याद करेंगे डेफिनेशन के लिए।
फिर आता है requirement for different ophthalmic preparation. जितने भी प्रकार की ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन बनेगी उसमें कुछ खास रिक्वायरमेंट है, या फिर यूं कह लें रिक्वायरमेंट्स कह लें, या फिर हम कह सकते हैं एडिटिव्स, है ना, क्या-क्या चीजें उसके अंदर डाली जाती हैं। तो रिक्वायरमेंट की अगर हम बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं फॉरेन पार्टिकल्स की। क्या फॉरेन पार्टिकल्स यानी कि जो बाहरी चीजें हैं, ये पढ़ चुके हैं पेरेंटल में, है ना, तो इसलिए आसान लगेगा ये। काफी सारी चीजें हम पेरेंटल में कवर कर चुके हैं, तो वही सारी चीजें यहाँ पे भी हैं। All the ophthalmic product should be clear, इनको कैसा होना है, क्लियर होना है, and free from the foreign particles. Foreign particle यानी कि डस्ट, फाइबर हो गए, जम्स हो गए, ये सब चीजें नहीं होनी है इनके अंदर, ठीक है। फाइबर से फिलामेंट्स वगैरह जो भी है। Ophthalmic solution should be clarified very carefully, इसको बहुत ही ध्यान से हमें क्लैरिफाई करना है by passing through bacteria proof filters. Bacteria proof filters करा दिया है पेरेंटल में, ठीक, ठीक है ना। तो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर्स हम उसे पास कराएंगे जिससे कि बिल्कुल क्लियर हो जाए, सच एज मेम्ब्रेन फिल्टर और फिल्टर ग्लास फिल्टर, ठीक है ना। तो मेम्ब्रेन फिल्टर होता है, फिल्टर ग्लास होता है, जिसकी जो कि बैक्टीरिया को भी फिल्टर कर देता है, और साथ साथ जब बैक्टीरिया माइक्रोस्कोपिक है वो फिल्टर हो जाता है, तो उसी फिल्टर की वजह से ये जो फॉरेन पार्टिकल है ये सब भी क्या हो जाएंगे, फिल्टर आउट हो जाएंगे। The particle size of the eye suspension, यानी कि अब बात कर रहा है कि जो अगर सस्पेंशन है तो इसके अंदर क्या है, दवाई, जैसे हम लोग सिरप पीते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, सस्पेंशन होता है। कोई सिरप अगर सस्पेंशन के रूप में है तो उसके अंदर दवाइयों के कण हमें दिखाई पड़ते हैं, वो काफी बड़े-बड़े होते हैं क्योंकि उसे हमें मुंह से खाना होता है। लेकिन जो सस्पेंशन आई के लिए होता है वो अल्ट्रा फाइन स्टेट, बहुत ही महीन, बहुत महीन पाउडर जैसा, मतलब इतना महीन कि मतलब अगर आप इसको ऐसे ऐसे रगड़ोगे ना तो पता भी नहीं चलेगा कि बीच में पार्टिकल है। Ultra fine state of sub division, इतना उसे डिवाइड कर दिया जाता है टू मिनिमाइज इरिटेशन। ऐसा ना हो कि वो आंख में जाए तो ऐसा लग रहा है कि कंकड़ जैसा है, फंसा हुआ है और वो आंखों में लग रहा है, इस प्रकार से नहीं होना चाहिए। A separate filter should be used for different ophthalmic product. जब भी हम फिल्टर का यूज करेंगे हर बार एक नया फिल्टर का यूज करेंगे। अब सबको पता है सेम फिल्टर का यूज करेंगे तो हो सकता है कि दूसरे फिल्टर से कोई गंदगी निकली हो और हम दूसरा सोल्यूशन को फिल्टर कर रहे हैं, वो गंदगी उस सोल्यूशन में चली जाए, है ना। तो इसीलिए हर बारी डिफरेंट ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट के लिए हर बारी एक नया फिल्टर इस्तेमाल करेंगे टू अवॉइड कंटेमिनेशन। कंटेमिनेशन मतलब वो दूषित ना हो जाए, इसीलिए हम लोग हर बारी एक नया फिल्टर का इस्तेमाल करेंगे। विस्कोसिटी या थिकनिंग एजेंट, अब हम सबको पता है कि दवाइयां थोड़ी सी गाढ़ी होना जरूरी है, ठीक है ना, गाढ़ी नहीं होंगी तो बिल्कुल फ्लो होकर के निकल जाती हैं। तो in order to prolong, prolong मतलब लंबा करना, the contact time of the drug, लंबे समय तक, आ, आप लोगों ने देखा होगा जब फ्लू वगैरह होता है, दवाइयां होती है जेल के रूप में आजकल डॉक्टर ज्यादातर देता है, ताकि जेल जो होता है लंबे समय तक आंखों में रहता है, ठीक है ना, गाढ़ा होता है काफी। Contact time of the drug in the eye, ठीक है, ताकि आंखों में वो लंबे समय तक रह सके। अदरवाइज क्या होता है, नॉर्मल साधारण ड्रॉप होते हैं ना, आंखों में डाला आंसू निकला तो आंसू के साथ वो बाहर भी हो जाता है, ठीक है। Various thickening agent are added, कई सारे थिकनिंग एजेंट ऐड किए जाते हैं, जैसे कि Polyvinyl alcohol one to four percent, polyethylene glycol है या मिथाइल सेलुलोज है, बड़ा कॉमन है ये, ठीक है। अब थिकनिंग एजेंट जो हम डालते हैं उसके अंदर कुछ उसकी प्रॉपर्टीज हैं जो उसके अंदर होनी ही होनी चाहिए। वो प्रॉपर्टी क्या है? It should be easy to filter, आसानी से फिल्टर हो जाए। जब हम पूरी प्रिपरेशन को बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से फिल्टर करेंगे तो इस विस्कोसिटी या थिकनिंग एजेंट को भी इजीली वहां से फिल्टर हो जाना है। It should be easy to sterilize, sterilize करना उसे आसान होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि उसे स्टरलाइज करने में दिक्कत आ रही है। It should be compatible with the other ingredients, जो बाकी के दूसरे इंग्रेडिएंट्स हैं, केमिकल्स हैं, या जैसे बफरिंग एजेंट है या कोई और एजेंट पड़ा हुआ है उसके अंदर, उसके साथ वो कॉम्पेटिबल होना चाहिए, किसी प्रकार का रिएक्शन नहीं करना चाहिए। It should passes requisite refractive index and clarity level. Refractive index मैंने समझाया था, ठीक है ना। तो इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है और जो क्लैरिटी लेवल होता है वो रिक्विसाइट, जितनी जरूरत है उतना होना चाहिए, ठीक है ना। It should passes, वो टेस्ट को पास करना है इसे, जिससे कि हम इसका इसमें इस्तेमाल कर सकें, अदरवाइज दिक्कत रहेगी। ओके, फिर क्या कह रहा है, thickening agents are not included in the formulation of the eye drops. Thickening agent को हम लोग इंक्लूड नहीं करते हैं। किस एक खास प्रकार के eye drops होते हैं या आई लोशंस होते हैं जिनमें थिकनिंग एजेंट का इस्तेमाल नहीं होते। कौन से हैं? Which are, जो कि required to be used during और आफ्टर सर्जरी। जब सर्जरी कर दी जाती है आंखों की, तो उस सर्जरी के दौरान बहुत से ड्रॉप्स होते हैं जो सर्जरी के दौरान आंखों में डाले जाते हैं, या सर्जरी होने के बाद आंख जख्मी होती है, उसमें चोट लगी हुई होती है, कट लगा हुआ होता है, तो उस दौरान भी हम लोग ऐसे ड्रॉप्स का इस्तेमाल करते हैं जिनमें क्या नहीं होना चाहिए, थिकनिंग एजेंट नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए थिकनिंग एजेंट? वो थिकनिंग एजेंट की कुछ ऐसी प्रॉपर्टी हो जो जख्म वगैरह होते हैं ना, वहां से रिएक्ट करता है वो, ठीक है ना। तो due to some possible adverse effect on the interior of the eye, आंखों के अंदर वो केमिकल्स जा करके कोई जख्म, वो जख्मी होती है आंख, सीधा जाके चोट से मिलेगी जाके खून, और वहां पे जो टिश्यू, सेल टिश्यू है उनसे जाके रिएक्ट करेगी जाकर के खुले हुए जख्मों से, तो वो रिएक्शन करके वहां पे डैमेज कर सकती है। क्लियर है? टोनिसिटी हम सबको पता है टोनिसिटी क्या होता है, ठीक है। तो यहां पर हमें जो दवाई है उसको आइसोटोनिक विद लैक्राइमल सिक्रेशन ये मार्क कर लेंगे। जो हमारी आंखों में जो आंसू होता है, ठीक है, आजकल एक बड़ा कॉमन है, लोग कभी भी आप लोगों ने देखा होगा आंखें हम मतलब ड्राई हो गई हैं। क्यों? आंखों में हमेशा एक, जैसे कि हमारे मुंह में सलाइवा रहता है हर समय चिकना करने के लिए, वैसे आंखों में हमेशा नम रहती है आंखें, खास तरह का केमिकल रहता है गीला गीला सा, ठीक है ना, उसे कहते हैं लिक्राइमल सिक्रेशन, ठीक है। उस सिक्रीशन का जितना ऑस्मोटिक प्रेशर है या जितना कंसंट्रेशन है, उतना ही कंसंट्रेशन हमारा ophthalmic preparation का भी होना चाहिए, ठीक है, to avoid discomfort and irritation, जिससे कि डिस्कम्फर्ट ना हो और इरिटेशन ना हो। Okay, I can tolerate a range of tonicity from 0.5 से 2%, है ना। ऐसा नहीं कि एक फिक्स ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन या कंसंट्रेशन को वो बियर करती है, एक रेंज है 0.5 से 2% NaCl को वो बियर कर जाती है इजीली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसके लिए हम लोग 1.9% boric acid and sodium acid phosphate buffer, इन दो का इस्तेमाल करते हैं, यूज्ड एज आइसोटोनिक व्हीकल। अगर इसको आइसोटोनिक करना है तो इन दो चीजों का हम इस्तेमाल करते हैं। और जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर आपका एग्जाम्पल की अहमियत बहुत ज्यादा, एग्जाम्पल भूल जाओ तो एटलीस्ट हमें कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। PH of the preparation, pH play a very important role, क्यों? इन द थेरेपेटिक एक्टिविटी, क्योंकि पीएच की वजह से जो दवाई हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी थेरेपेटिक एक्टिविटी पढ़ चुके हैं हम लोग पेरेंटरल में, solubility, stability and comfort to the patient, ये सारी चीजें पीएच की वजह से अफेक्ट हो सकती हैं। और आंख का जो पीएच होता है लगभग 7 पॉइंट, ये एवरेज है, एक रेंज होती है इसकी भी, उसका एक एवरेज निकाला गया 7.5 जो है परफेक्ट माना गया है। तो जो हमारे प्रिपरेशंस होती हैं उनका पीएच भी हमें कितना रखना है, 7.5 के ही आसपास रखना है। स्टेरिलिटी, ये तो कंपलसरी है स्टेराइल प्रोडक्ट में, जो स्टेराइल फॉर्मुलेशंस हैं। The ophthalmic preparation must be sterile when it is prepared, जब उसको बना रहे हैं तो स्टेरिलिटी कंपलसरी है, बिना स्टेरिलिटी के हम उसको आगे पास नहीं कर सकते हैं। Eye drops are sterilised autoclaving at 121 degree centigrade for 15 minute. अच्छा, ये यहां पर थोड़ा सा फर्क पड़ सकता है, देखो कुछ बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, कहीं 121 लिखा होगा, कहीं लिखा होगा 100 फॉर 30 मिनट। तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो टाइम घट जाएगा, टेम्परेचर घटेगा तो टाइम बढ़ जाएगा, ऐसा थोड़ा सा होता रहता है, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो ऑटोक्लेव करेंगे 121 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 15 मिनट और बाय बैक्टीरिया फिल्टर, है ना, टू अवॉइड। एक तरीका तो हम हीट कर दें और दूसरा तरीका क्या है, अगर कोई उसके अंदर केमिकल ऐसा है हमारे प्रोडक्ट के अंदर जो हीट से डैमेज हो सकता है, तब हम लोग हीट ना करके उसको बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर पेपर से पास कराएंगे, जिससे कि थर्मल डिग्रेडेशन हीट के द्वारा केमिकल टूटे ना, डिस्ट्रॉय ना हो। एग्जाम्पल के तौर पर दिया हुआ है कि एक प्रिजर्वेटिव है क्लोरोब्यूटेनॉल, इसको अगर हम ऑटोक्लेव करेंगे, हीट करेंगे तो ये हाइड्रोलाइज हो जाएगा, टूट जाएगा और इसका काम बेकार हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ओके, नाउ प्रिजर्वेटिव हम सबको पता है, benzalkonium chloride, chlorobutanol, phenyl mercuric acetate, phenyl mercuric nitrate, ये सब क्या है, प्रिजर्वेटिव है। और ये सूडोमोनास ऑरिजिनोसा, इसको हमने उन्होंने इससे पहले वाले लेक्चर में कवर किया था पेरेंटरल में। ये खास तरह का एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है जो कि ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन में सबसे ज्यादा पाया जाता है और इसकी वजह से कॉर्निया डैमेज होती है और इवन अगर ये इन्फेक्शन कर दे कायदे से तो 24 से 48 घंटे के अंदर आदमी अंधा भी हो सकता है, इतना खतरनाक इसका इन्फेक्शन होता है। ठीक है, तो प्रिजर्वेटिव ये सब रिक्वायरमेंट भी है, ये सब एडिटिव के अंदर भी आ जाएगा तुम्हारा। सरफेस एक्टिविटी या wetting agent, the vehicles are used in the ophthalmic preparation must have Good wetting ability to penetrate cornea and other tissue. भाई दवाई जाके अंदर टिश्यूज वगैरह सेल में घुसे, उसके लिए उससे चिपक जाए, तो उसकी वेटिंग एबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, यानी कि सरफेस एक्टिविटी, ऐसा ना हो कि वो अंदर, क्योंकि पानी होता है आँखों में, पानी से रिपेल करके दूर ना चला जाए, ठीक है ना। द बेंजलकोनियम क्लोराइड, पॉलीसॉर्बेट 20, ठीक है, ये तुम्हारा वो भी है, प्रिजर्वेटिव भी आ गया ऊपर में। देन पॉलीसॉर्बेट 80, ये ज्यादा दोनों कॉमन अच्छे हैं, etcetera are the sum of surfactant which are commonly used, ठीक है ना। तो हम लोग पॉलीसॉर्बेट 20, पॉलीसॉर्बेट 80, बात समझ में आ रही ना। वेटिंग एजेंट, भाई अगर मान लो कोई ऑयली मेडिसिन है या ऑयली व्हीकल के अंदर हम लोग मेडिसिन बना रहे हैं, तो वो क्या होगा, वो जो केमिकल या दवाई हमारी आंख में तो पानी होता है, एक्वस होता है, रिपेल करके बाहर चला जाएगा, मतलब आंख उसे एब्जॉर्ब ही नहीं करेगी। तो हम वेटिंग एजेंट डालते हैं जिससे कि वो ईजिली हमारी टिश्यूज और सेल्स जो है आंखों में एब्जॉर्ब हो जाए, पेनेट्रेट हो जाए। बात करें कंटेनर की, तो कंटेनर कॉमनली यूज कैसे होते हैं, मल्टी डोज है ना, एक ड्रॉप डाल लिया, एक एक महीने तक ड्रॉप चल जाते हैं। तो मल्टी डोज कंटेनर होते हैं पांच एम एल, दस एम एल के, ठीक है, सॉल्यूशन सस्पेंशन के लिए। Glass container is supplied with sterile plastic dropper, है ना, पहले ज्यादा आते थे ग्लास इस तरह से रहता है ना, जैसे कि बच्चों के ड्रॉपर्स होते हैं इस तरह से रहता है, तो इसके अंदर एक कैप लगी रहती थी, इस तरह से एक ड्रॉपर रहता था इसके अंदर, याद आया, ठीक है। फिर प्लास्टिक बोतल तो आजकल सबने देखी है, उसमें खुद से ही ऊपर कैप होता है, खींच दो, छेद हो जाता है, ड्रॉप डालते रहो। तो plastic bottles are with built up, उसके अंदर पहले से ही बिल्टअप खुद का नोजल होता है। फिर लगता है इसमें लेबल, लेबल मस्ट मेंटेन, ठीक है, लेबल को जरूर जरूर लगाना है, नॉट फॉर इंजेक्शन, अच्छा ये सॉरी <laughs> ये हो जाता है, लेबल मस्ट मेंटेन, लेबल के अंदर जरूर लगाना है क्या और लिखना है not for injection, for external use only, shake well before use if it is suspension. अगर क्या है वो, अ, क्या क्या चीजें मेंटेन करनी है लेबल के अंदर, नॉट फॉर इंजेक्शन लिखना है, फॉर एक्सटर्नल यूज लिखना है, और अगर वो सस्पेंशन है तो क्या लिखना है, shake well before use. Clear है बातें, ठीक है। तो ये टफ नहीं है ज्यादा, अगर पेरेंटल अच्छे समझ में आ गया तो फटाफट हो जाएगा ये। अब इसमें हम लोग पढ़ लेते हैं। अच्छा, अब आई ड्रॉप के ऊपर क्वेश्चन आ जाए या आई लोशन के ऊपर आए, खैर लोशन अपने कोर्स में नहीं है, तो सारी बातें जो चीजें ऊपर चाहिए वो सारी यहाँ पे भी चाहिए होंगी, तो हम यहाँ लिख देंगे। तो आई ड्रॉप क्या होते हैं, ये स्टेराइल एक्वस और ऑयली सॉल्यूशंस होते हैं या सस्पेंशन, एक्वस ऑयली सॉल्यूशन या सस्पेंशन हो सकते हैं of the drug that are instilled into the eye with the help of dropper, जिसको इंस्टिल्ड आंखों में डाला जाता है with the help of dropper. देखो आंखों के लिए जैसे कि हम लोग दवाई खाने के लिए एक वर्ड बार बार लिखते हैं ना, एडमिनिस्टर, है ना, द टैबलेट इज एडमिनिस्टर्ड, वैसी दवाई आंखों की दवाई डालने के लिए बार बार वर्ड आएगा इंस्टिल्ड, क्योंकि किसी के द्वारा डाली जा रही है, ठीक है। The eye drops are usually contain drug having antiseptic, तो आई ड्रॉप के अंदर खासकर किस प्रकार के मेडिसिन होती है, या तो एंटीसेप्टिक होगा, एनेस्थेटिक हो सकता है, एंटी इन्फ्लामेटरी हो सकता है, मेड्रियाटिक्स हो सकते हैं, मायोटिक्स हो सकते हैं, डायग्नोस्टिक एड या डायग्नोस जांचने जांचने के लिए होता है, ठीक है, उसके लिए हो सकता है। तो ये कुछ खास प्रकार की मेडिसिन हैं, इनको ठीक करने के लिए, यानी antiseptic, anaesthetic, anti inflammatory, infection वगैरह के लिए हो गया, मेड्रियाटिक हो गया, मायोटिक्स हो गया, आंखें फैलाने के लिए कई बार लेंस वगैरह फैला करके डॉक्टर क्या करता है, जांचता है, ठीक है। तो ये होती है हमारे पास क्या, आई ड्रॉप के अंदर खास प्रकार के एपीआई। अब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आई ड्रॉप की बात करें, इसको क्या होना है, स्टेराइल होना चाहिए, should be isoosmotic with lacrimal secretion, यही कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाएंगी। Should free from foreign particle, ठीक है, must have almost neutral pH, pH लगभग न्यूट्रल सात के आसपास होना चाहिए। They should be preserved with suitable bactericide, bactericide यानी कि बैक्टीरिया किल करने वाले केमिकल के साथ इसको प्रिजर्व करना चाहिए। They should remain stable during its storage, जिस समय हम उसे स्टोर कर रहे हैं उस समय वो स्टोरेज, जिस समय हम उसको स्टोर कर रहे हैं, स्टोर मतलब जितना टाइम उसका एक्सपायरी का है या जिस समय हमने उसको खोल लिया है, तो उसमें होता है डॉक्टर कहता है कि एक महीने के अंदर ही इस्तेमाल करना है इसको, अदरवाइज फेंक देना है। वो जो ड्रॉप खुल गया है और एक महीने के लिए खुला हुआ है, तब तक एटलीस्ट उसे क्या है, स्टेबल रहना है, खराब नहीं होना है। तो सिंपल सिंपल बातें हैं, ठीक है ना। अगर पुरानी चीजें पढ़े हो अच्छे से तो लिख दोगे यहाँ, बहुत इजीली है। एडिटिव की बात करें तो एज मेंशन्ड अबव, तो ये जो हमने एडिटिव यहाँ पर क्या क्या आ जाएगा, टोनिसिटी वाला आ जाएगा एडिटिव तुम्हारा, ठीक है ना, विस्कोस थिकनिंग एजेंट आ गया तुम्हारे पास, ठीक है। और क्या आ जाएगा, tonicity, pH of preparation, pH maintain के लिए बफर्स का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, किसका इस्तेमाल करते हैं, बफर्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। Then okay, फिर आ गया अपने पास सरफेस वेटिंग एजेंट आ गए, प्रिजर्वेटिव्स आ गए, ये सब क्या है, एडिटिव्स हैं, ठीक है। लिख दोगे बेटा, जो पेरेंटल, अगर पेरेंटल के याद है तो पेरेंटल वाले लिख दोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका एग्जांपल देखें, आई ड्रॉप है, R X atropine sulphate one gram, phenyl mercuric nitrate, क्या हो गया, प्रिजर्वेटिव आ गया तुम्हारा, fifty M L solution zero point two percent, ठीक है। Purified water added up to hundred M L, direction to be used as directed, जैसा कहा जाए वैसा इस्तेमाल करें। प्रिपरेशन, कैसे हम लोग इसको प्रिपेयर करते हैं, तो पेरेंटल्स को प्रिपेयर करने का तरीका ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं कैसे हम लोग इसको प्रिपेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, चार स्टेज में इसको बनाते हैं हम लोग। तो सबसे पहले प्रिपेयर करने के लिए यहाँ बेटा ड्रॉप्स की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, ड्रॉप्स की, अभी ऑइंटमेंट की बात नहीं हो रही है। प्रिपरेशन ऑफ बैक्टीरियासाइडल और फंगिसाइडल व्हीकल, सबसे पहले हम लोग वो व्हीकल बनाएंगे जिसके अंदर हमें उसे घोलना है, और वो व्हीकल कैसा होना चाहिए, बैक्टीरियासाइडल और फंगिसाइडल होना चाहिए। तो क्या करेंगे, द एक्वस और oily vehicle is used in preparation of eye drop. Aqueous या ऑयली व्हीकल, अब बेटा ये मत कहना कि ऑयली व्हीकल क्या है, एक्वस व्हीकल क्या है, व्हीकल पूरा डिस्क्राइब किया पेरेंटल के अंदर, पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया, देख रहे हो मेरे को कि सर ये व्हीकल व्हीकल क्या आ रहा है, ठीक है। और जिन लोगों ने पढ़ लिया वेरी गुड, हाँ सुन लिया मैंने, जो बच्चे पीछे से कह रहे हैं ना सर मैंने पढ़ लिया मुझे पता है, सुन रहा हूं मैं तुम्हारी बातें, ठीक है ना।
<laughs> लोग कहते हैं कि मैं सुन कैसे रहा हूँ तुम्हारी बात है, सुन लेता हूं मैं, ठीक है। आओ देखते हैं इधर पे। तो <laughs> एक्वस और ऑयली व्हीकल हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं preparation of eye drop. The aqueous vehicle हमने पता है जो पानी वाला व्हीकल होता है उसके अंदर क्या होता है, बैक्टीरिया ग्रो कर सकता है ना। व्हीकल में सपोर्ट बैक्टीरियल और फंगल ग्रोथ, क्योंकि वो पानी है, ठीक है। So one of the following bactericide, कोई एक बैक्टीरियासाइड यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि phenyl mercuric nitrate, benzalkonium chloride, chlorhexidine acetate, ठीक है ना। Preparation of solution of medicament and adjuvant. अब जब हमने ये व्हीकल तैयार कर लिया, फिर हम एक सॉल्यूशन तैयार करेंगे मेडिकामेंट और एडजुवेंट। एडजुवेंट मतलब वही एडिटिव्स का। The medicaments are dissolved in the aqueous vehicle. फिर जो दवाई है हमारी उसको हम डिसॉल्व कर देंगे किसमें, एक्वस व्हीकल में, जो हमने ऊपर तैयार किया है, containing suitable antimicrobial, antimicrobial agent. तो सिंपल है, यहाँ पर हम इस स्टेप को ऐसे भी लिख सकते हैं, now dissolve the medicine in above solution, जो सॉल्यूशन हमने ऊपर तैयार कर लिया। The adjuvant are also dissolved in the vehicle at stage to form a suitable edu adjuvant, adjuvant, ठीक है ना, यानी कि एडिटिव या एडजुवेंट, स्पेलिंग गलत है। Adjuvants are also dissolved in the vehicle. जो इसके अलावा ये क्या थे हमारे प्रिजर्वेटिव थे एक तरह के, इसके अलावा बफरिंग एजेंट, थिकनिंग एजेंट, जो भी कुछ है वो हम लोग इस स्टेज पे क्या कर देंगे, इसको फाइनली ऐड कर देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, clarification. The eye drops are clarified by passing a solution through membrane filter having pore size 0.8 micrometer. अब हम उसको क्या करेंगे, ताकि सॉल्यूशन में किसी प्रकार का फॉरेन पार्टिकल ना रहे, तो हम लोग उसे एक मेम्ब्रेन फिल्टर लेंगे और उसमें से पास करवाएंगे, जिसका साइज क्या होता है, 0.8 micrometer. The clarified solution is immediately transferred into the final container and sealed. तुरंत उसके बाद फाइनल कंटेनर में डाल देंगे और उसे फिर सील कर देंगे। सील करने के बाद फाइनल क्या है, स्टेरिलाइजेशन। तमाम तरीके हमारे पास स्टेरिलाइजेशन के, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है the eye drops are sterilized by autoclaving और हीटिंग विद बैक्टीरियासाइड, है ना, बैक्टीरियासाइड डाल के भी हीट कर सकते हैं at 98 degree centigrade to 100 degree centigrade for 30 minute, और filtration through bacteria proof filter. या हम लोग लास्ट स्टेज में इसको क्या कर सकते हैं, जो हमारा सोल्यूशन था ऊपर उसको बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से पास करके फिर सील कर देंगे। तो हमारे पास क्या है, तरीके हैं स्टेरिलाइजेशन के, हम कोई भी एक तरीका अपना फॉलो कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। सारे स्टेप पुराने वाले हैं, यहाँ पर किसी को लगता है कि नहीं मेरे को पुराना वाला याद है अच्छे से, तो हम वहां पर इसको ऐड कर सकते हो आप लोग, ठीक है। डिपेंड करेगा हमारा क्वेश्चन कितने नंबर का है। आई ड्रॉप आ गया है केवल 3 नंबर का, तो बहुत ज्यादा नहीं लिखना, उसी के हिसाब से अपना काम करना है, ठीक है ना, बहुत ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। 5 नंबर में आ गया है, किसी स्टेट में 8-8 नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं, एक ही स्टेट है जहां पे आया 8 नंबर क्वेश्चन, तो फिर आप पूरा लिखें, फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड कर रहा है। ये सारी बातें मैंने आप लोगों को जो लाइव क्लास चल रही थी उसमें सब बताया था मैंने आप लोगों को कि किस क्वेश्चन में कैसे कैसे क्या क्या करना है, तो आइडिया हो गया होगा आप लोगों को। आगे आते हैं eye ointment. अब ऑइंटमेंट, अब अगर मैं सीधा बोलूं बच्चों बताओ ऑइंटमेंट क्या है, नहीं पता। <laughs> ऑइंटमेंट पढ़ाया था मैंने, eye ointment नहीं, साधारण ऑइंटमेंट, याद करो, था अपने सिलेबस में? फटाफट बताओ। टॉपिकल प्रिपरेशन में ऑइंटमेंट, क्रीम, पेस्ट था, तो ऑइंटमेंट की सारी कहानी थी, तो वही सारी कहानी यहाँ पे एप्लीकेबल हो जाएगी। देखोगे अभी उस ऑइंटमेंट के अंदर यूज होने वाले सारे टर्म यहाँ पे भी इस्तेमाल होंगे, है तो ऑइंटमेंट ही ना। तो आई ऑइंटमेंट्स आर स्टेराइल, ये भी स्टेराइल प्रिपरेशन है, तो ये लाइन तो सब में कॉमन लिखनी है कि स्टेराइल प्रिपरेशन होता है mean for application to the eye, जिससे कि हम इसे आंख में डाल सकें। These are prepared under aseptic condition, जितना भी sterile formulation है सबको एसेप्टिक कंडीशन में ही प्रिपेयर किया जाता है। And packed in sterile collapsible tube, collapsible होता है जिसको हम पिचका सकें, क्या कर सकें, जिसे हम पिचका सकें, ट्यूब होता है इसको पिचका सकें, कोलैप्सिबल ट्यूब, ठीक है, which keep the preparation sterile, और ये ट्यूब इस प्रिपरेशन को स्टेराइल रखते हैं। बात समझ में आ रही है? तो बेटा कॉन्सेप्ट समझो, मतलब एक बार समझ लो, फिर लिखना तो मन से है, ऐसा नहीं कि हर बार याद करना पड़ना है। भाई मैंने कहा मेन पॉइंट याद, स्टेराइल प्रिपरेशन है, कब किस एसेप्टिक कंडीशन में बनाएंगे, कोलैप्सिबल ट्यूब में भरेंगे, खत्म कहानी। दो तीन पॉइंट मेन मेन, फिर इसी के पॉइंट बना करके खुद से लिख देंगे। आगे आते हैं कि मैंने देखो ट्यूब दिखा दिया। आजकल नाउ डेज आई, पहले होता था आई एप्लीकैप्स है ना, ये निबोरी वाला ट्यूब गांव में वो क्या बोलते हैं, निबोरी वाला ट्यूब। आई फ्लू के अंदर गांव में धड़ल्ले से बिका है निबोरी वाला ट्यूब, ठीक है ना। तो इसी को कहते हैं एप्लीकैप्स कहते हैं। Are available which contain only one application of the eye ointment preparation, which are which contain only one application. One application का मतलब क्या है, इसको लेते हैं, खोलते हैं, खोलते हैं और एक ही बार में जितना भरा है इसके अंदर ट्यूब वो सारा आंख में डाल देते हैं। तो एक ही बार की एप्लीकेशन के लिए होता है, ठीक है। लेकिन कुछ गांव में लोग हैं जो आधा सुबह भरते हैं आधा शाम को भरते हैं, गलत है बेटा वो, क्योंकि जब खुल जाता है तो उसके अंदर इन्फेक्शन हो सकता है। तो अगर आपकी नॉलेज में पास के लोग हैं, आप में कोई जानने वाला ऐसा करता है तो ना करें। अगर कभी इन्फेक्शन हुआ तो आंख चली जाएगी, ठीक है ना। तो खुला हुआ ये कभी ना रखें, फेंक दें, ज़्यादा अच्छा है, बहुत सस्ता आता है ये, ठीक है ना। जो अपने आसपास के लोगों ने जागरूक करें इस चीज़ के लिए। आगे आते हैं अब formulation of the eye ointment. Eye ointment, ointment का याद करोगे तो eye ointment आसान लगेगा। The ointment based for an eye ointment must be non irritating. तो कह रहा है ointment base for eye ointment, eye ointment के लिए जो ऑइंटमेंट का बेस होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, non irritating to the eye, आंखों में जलन नहीं करना चाहिए। बेस का जिक्र किया था हमने वहां पर। The eye ointment base should melt near, base कर लेंगे। बेस पता ना जिसके अंदर सारी दवाइयां वगैरह डाल कर गाढ़ा गाढ़ा रहता है, याद आ रहा है? ऑइंटमेंट पढ़ाया था मैंने, भूल गए?
ऑइंटमेंट बेस होता है जिसके अंदर सारी दवाइयां डाल करके हम गाढ़ा गाढ़ा बनाते हैं, ठीक है ना, पैरावैक्स वगैरह जो रहता था। तो ointment base for an eye ointment must be non irritating. एक तो उस बेस को नॉन इरिटेटिंग, जैसे कि ऊपर बेटा हम लोग व्हीकल, एक्वस व्हीकल है ना, व्हीकल का इस्तेमाल कर रहे थे हम लोग जिसके अंदर दवाई वगैरह घोलते थे, वैसे यहाँ पर जो गाढ़ा गाढ़ा, अ, वैक्स जैसी चीज होती है, पैराफिन वैक्स है, तो उसको हम लोग बेस बोलते हैं। उसी बेस के अंदर हम लोग डालते हैं, रिवाइज करा रहा हूँ केवल ये, अदरवाइज ऑइंटमेंट बाद जाके देखोगे ऑइंटमेंट वाला पार्ट, ठीक है ना। The ointment base for an eye ointment must be non irritating होना चाहिए। द बेस शुड मेल्ट, जो बेस होना चाहिए गाढ़ा होता है, है ना, देखा ये जब ट्यूब से निकलता है तो काफी सेमी सॉलिड टाइप का होता है। वो जैसी ही आंख में जाएगा तो हमारे आंख के अंदर जाकर के हमारी बॉडी का टेम्परेचर कितना है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड, उसमें पहुंचते ही ना उसको पिघल जाना है, लिक्विड मेल्ट कर जाएगा वो, तभी तो जाके पूरी आंख में फैलेगा, ठीक है। तो should melt near the body temperature, हमारी बॉडी टेम्परेचर के बराबर जैसी उसे हीट मिलेगी वो पिघल जाना चाहिए, should melt so as to permit the diffusion of the drug through the lacrimal secretion, जिससे कि उसके अंदर से ड्रग निकल करके लैक्राइमल सिक्रेशन होता हुआ आंखों में चला जाए। क्लियर है? For the preparation of eye ointment the following base is used, yellow soft paraffin, paraffin, liquid paraffin और वूल फैट। लगभग eight ratio one ratio one में इसका इस्तेमाल किया था, 80 ग्राम ये, 10 ग्राम ये और 10 ग्राम ये। बड़े लेवल पे चले जाएंगे तो 800 ग्राम ये हो जाएगा, 100 ग्राम ये हो जाएगा, 100 ग्राम ये हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ, अब कई बार एक सवाल आता है, येलो हो गया, लिक्विड हो गया, वूल, व्हाइट सॉफ्ट पैराफिन, इसका इस्तेमाल क्यों नहीं करते? एक्चुअली व्हाइट सॉफ्ट पैराफिन जो होता है वो इसी येलो सॉफ्ट पैराफिन को ब्लीच करके बनाया जाता है, ब्लीच है ना, तो ब्लीचिंग एजेंट का इस्तेमाल करते हैं। और कई बार होता क्या, वो ब्लीचिंग एजेंट के जो कुछ कण होते हैं वो इस येलो सॉफ्ट पैराफिन के मॉलिक्यूल के साथ चिपके रह जाते हैं, और अगर वो चिपके रह गए वॉश करने के बाद भी जब वो नहीं हटते हैं और हमारा प्रोडक्ट बनके तैयार हो गया, तो वो मॉलिक्यूल जब फाइनल हमारी आंख में जाएंगे ना तो इचिंग करेंगे, इरिटेट करते हैं, दिक्कत पैदा करते हैं, ठीक है। तो वही लिख रहा है, white soft paraffin is not used in the preparation of ointment base, है ना, जो हमारे ऊपर व्हाइट सॉफ्ट का हम लोग इसके लिए तो इस्तेमाल कर लेते हैं अपनी स्किन वगैरह के लिए, आंखों के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, because it is prepared by bleaching the soft yellow paraffin, क्योंकि इसको तैयार किया जाता है ब्लीच करके। ब्लीचिंग एजेंट होता है ना जो ऑक्सीडाइज कर देते हैं, कलर उड़ा देते हैं, तो येलो सॉफ्ट येलो पैराफिन को, सॉफ्ट येलो पैराफिन को ब्लीच करके बनाया जाता है। Some of the bleaching agent may remain adhere, चिपके रहते हैं to the base even after careful washing. उसके बाद उसको धुला जाता है, उसके बाद भी धुलने, ऐसे नहीं पानी डाल के धुल दिया, तरीके होते हैं अपने, उसके बाद भी कुछ पार्टिकल ब्लीच के रह जाते हैं। When used in the eye may lead to irritation. और ऐसे प्रोडक्ट को जब हम इस्तेमाल करेंगे जिसके अंदर ब्लीच के कण रह गए हैं तो आंखों में जलन पैदा होती है।
ओके ओके, ये हो गया। अब वूल फैट की बात करें, wool fat is use to ensure satisfactory emulsification. Wool fat का इस्तेमाल करते हैं ताकि इमल्सिफिकेशन अच्छे से हो of the solution and help in the absorption of active ingredient, और एक्टिव इंग्रेडिएंट अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। लिक्विड पैराफिन का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं हम लोग? Liquid paraffin is incorporated to reduce the melting point. अब मान लो हमने ट्यूब तो डाल दिया लेकिन वो मेल्ट ही नहीं हुआ हमारी बॉडी टेम्परेचर पे 37 डिग्री पर, वो पता चला उसका मेल्टिंग पॉइंट था 50, तो हम लिक्विड पैराफिन डाल के मेल्टिंग पॉइंट को लो करते हैं, तो मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाएगा, viscosity of the base so that it can easily expelled from the, तो क्या रिड्यूस हुआ, मेल्टिंग पॉइंट भी कम हो गया और विस्कोसिटी भी कम होगी। विस्कोसिटी कम होने से क्या, ट्यूब से आराम से ट्यूब दबाएँगे तो उसमें से आराम से ट्यूब निकल के आएगा। अदरवाइज गाढ़ा ज्यादा होगा तो बहुत ताकत से दबाना पड़ेगा ट्यूब, तब जाकर के हमारी ऑइंटमेंट बाहर निकल के आएगा। ठीक है, तो लिखा हुआ है मेल्टिंग पॉइंट रिड्यूस करता है, विस्कोसिटी को कम करता है, जिससे कि वो इजीली एक्सपेल्ड, एक्सपेल्ड मतलब बाहर निकल सकता है from the collapsible tube and apply to the eye, और फिर हम उसे आँखों पे अप्लाई कर सकते हैं। बात समझ में आ गई? Okay, method of preparation of eye ointment. Preparation method के कई सारे तरीके हैं, सिंपल तरीका यहाँ पे हम कर लेते हैं। Melt wool fat soft paraffin on a water bath. सबसे पहले हम वूल फैट लेंगे और सॉफ्ट पैराफिन को लेकर के वाटर बाथ में क्या कर देंगे, वाटर बाथ, पता ना वाटर बाथ क्या होता है, बताया था मैंने। पानी लिया, उसके अंदर कटोरी रखी, ये पानी है, पानी को हीट कर रहे हैं, इसके अंदर हम वैक्स डाल देंगे। तो डायरेक्ट हीट ना करके पानी की हीट से हम इसे पिघलाते हैं। एंड ऐड लिक्विड पैराफिन, फिर उसके अंदर क्या ऐड कर देंगे, लिक्विड पैराफिन को ऐड कर देंगे। उसको फिर जब पिघल जाएगा ये तो उसको फिल्टर कर लेंगे थ्रू कोर्स फिल्टर। कोर्स मतलब खुरदरा टाइप का रहेगा, तो उसके ऊपर डालेंगे, जितना भी पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल रहेगा वो ऊपर रह जाएगा, केवल हमारा, अ, वैक्स वाला पार्ट बाहर निकल के आएगा। अ, coarse filter placed in the heated funnel. Funnel को हीट करके रखेंगे, उसके ऊपर फिल्टर पेपर लगा रहता है, जिसको हम लोग कोर्स फिल्टर बोलते हैं, थोड़ा सा अलग टाइप का फिल्टर पेपर होता है। ठीक है, it is sterilise by dry heat. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे इसे, it is sterilise by dry heat method 160 degree for 2 hours, 160 degree 2 घंटे के लिए। फिर इनकॉर्पोरेट, जब से स्टेरिलाइज कर लिया बेस को, अभी यहाँ तक कहानी किसकी चली, बेस की, केवल बेस। फिर हम incorporate the medicament with the eye ointment base. अब जब ऊपर वाले पार्ट को, बेस को हमने स्टेरिलाइज कर लिया, फिर हम इसके अंदर क्या डालेंगे, मेडिसिन डालेंगे। ठीक है, जो हमने बेस ऊपर तैयार किया है। Now pack in sterile container, और फाइनली फिर उसको हम लोग पैक कर देंगे स्टेराइल कंटेनर में। समझ में आ गई कहानी, सिंपल था। अब पैक कर दिया है, पैक करने के लिए हमें फिल करना पड़ेगा, तो फिलिंग के बारे में थोड़ी बातें समझे। After preparation the ophthalmic, uh, ointment are filled into a previously sterilised tin और प्लास्टिक ट्यूब। ऑइंटमेंट को हम लोग टिन या प्लास्टिक के भी ट्यूब आते हैं उसमें डाल देते हैं हम लोग। These tubes are typically small, छोटे होते हैं, होल्डिंग अप्रोक्सीमेटली 3.5 ग्राम ऑफ ऑइंटमेंट, लगभग 3.5 ग्राम ऑइंटमेंट इसके अंदर भर जाता है। फिटेड, बड़े बड़े ट्यूब भी आते हैं, एक एवरेज की बात बता दी गई यहाँ पर। And fitted with narrow गॉज टिप, गॉज टिप मतलब एक नपी तुली, ऐसे आगे से रहती है ना, ऐसे नपी तुली, ये थोड़ी बड़ी बनाई तो यहाँ से इजीली क्या निकल पाएगा, ट्यूब निकल पाएगा। विच परमिट द एक्सट्रूजन मतलब बाहर निकलना of a narrow bands of ointment. Bands मतलब ये जो पतली पतली धार सी निकलती है ना, ये पतली धार सी, इसी को बैंड बोला गया है, band of ointment. The container components and the exterior surface of the final packages are sterilized by heat. Container के जो कंपोनेंट होते हैं और जो उसका एक्सटीरियर सरफेस होता है फाइनल पैकेज का, उसे स्टरलाइज करते हैं हीट के द्वारा, इथाइलिन ऑक्साइड गैस के द्वारा या फिर आयोनाइजिंग रेडिएशन के द्वारा। ठीक है, फाइनल प्रोडक्ट हमारा स्टरलाइज हो गया। क्या एडवांटेज है, ऑइंटमेंट क्यों बनाया हमने, क्या जरूरत थी जब हमारे पास, अ, सस्पेंशन है, सोल्यूशन है, ड्रॉप है, तो इसको क्यों बनाया? तो एडवांटेज क्या है, the primary advantage of ophthalmic ointment over ophthalmic solution is the increase ocular contact time. सबसे बड़ा एडवांटेज ये है। ड्रॉप है, जेल है, कुछ भी है, वो उतनी देर नहीं रह सकता क्योंकि वो जो, अ, सेमी सॉलिड होता है ना, धीरे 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 पिघलता रहता है और वो वहीं रहता है, आंख में रहता है, बाहर नहीं निकलेगा। ठीक है, तो कॉन्टैक्ट टाइम बढ़ गया है of the drug to increase the drug bioavailability. अब बायो अवेलेबिलिटी क्या होती है, लम, मतलब कितनी देर तक के लिए ड्रग हमारी बॉडी में है। तो बायो अवेलेबिलिटी जितनी ज्यादा, तो बायो अवेलेबिलिटी, उसकी अवेलेबिलिटी उतनी देर के लिए रहेगी आंख में। डिसएडवांटेज क्या है, ग्रीसी नेचर होता है, हम सबको पता है ऑइंटमेंट का, ग्रीसी टाइप का होता है, कपड़े वपड़े में लग जाएगा तो चिपचिपा सा रहता है। The blurred vision occur as the ointment base melt and is spread across the lens. अब होता क्या है, गाढ़ा गाढ़ा होता है, मान लो अचानक से आंख खोलनी पड़ जाए, ठीक है, तो धुंधला दिखाई पड़ता है क्योंकि आंख, जैसे हमारे आंखों को शीशा मान ले तो उसके आगे कोई चिकनी चीज लग जाती है, ठीक है ना, तो फिर ब्लर दिखता है, एकदम से क्लियर नहीं दिखाई पड़ता है। इससे कुछ एग्जांपल देखें तो एट्रोपिन सल्फेट eye, eye ointment है, हायोसिन eye ointment है, क्लोरमफेनिकॉल खूब चला अभी आई फ्लू में, हाइड्रोकॉर्टिसोन eye ointment है, ठीक है, तमाम है, मर्क्यूरिक ऑक्साइड, कोई भी एक या दो याद कर लेंगे, टेट्रासाइक्लिन, जेंटामाइसिन, ठीक है ना, कोई भी एक दो याद कर लेंगे। फिर है एवोल्यूशन। एवोल्यूशन मतलब फाइनली हम इसको कैसे जांचेंगे कि हमारा जो प्रोडक्ट बना है वो सही बना है, तो वही सारे टेस्ट, स्टेरिलिटी, स्टेरिलिटी टेस्ट सेम लिखेंगे जो पेरेंटल में लिखवाया था, क्लैरिटी टेस्ट सेम लिखेंगे अगर आता है तो जो हमने पेरेंटल में लिखवाया था, लीकेज टेस्ट, फिर पीएच चेक कर सकते हैं, मेटल पार्टिकल चेक कर सकते हैं, उसके अंदर कोई है तो नहीं, ऐसे कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम लोग इसका एवोल्यूशन कर सकते हैं और ये हमारे पास sterile formulation का पार्ट खत्म हो जाता है, ठीक है ना। अब इसके बाद एक पार्ट लास्ट बचा है इस चैप्टर का, ठीक है ना। होपफुली वो एक ही लेक्चर में कवर करने की कोशिश करूंगा अगर सब कुछ ठीक रहा तो, अगर कंटेंट उसके अंदर ज़्यादा हुआ क्योंकि वो अभी तक देखा नहीं है मैंने, ठीक है, खैर कोशिश करूंगा उसे एक ही लेक्चर में खत्म कर दूं, ज़्यादा से ज़्यादा दो बनेंगे, उससे ज़्यादा नहीं बनेंगे, ठीक है ना। पढ़ते रहो बेटा, ठीक है, क्योंकि लास्ट के जो टॉपिक है ये मैं बता दूं कि लास्ट के कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो थोड़े से अलग से हैं, अलग से मतलब इसलिए है कि अब तक जो बच्चे इंटर करते हुए आए हैं या बीएससी कर लिया है तो ये थोड़ी सी चीज़ें नहीं पड़ी हैं, तो अलग सा लगता है कई बार थोड़ा सा, ठीक है ना। बाद बाकी पूरी हेल्प कर रहा हूँ, नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको यूट्यूब में, ये मेरा नंबर है। और जो बच्चे exit exam की तैयारी करना चाह रहे हैं, क्योंकि नेक्स्ट ईयर गारंटी से होने वाला है exit exam, और, और अच्छे से तैयारी करना चाह रहे हैं या आगे उनका टारगेट है बी फार्म वगैरह, तो ऐप से जुड़ें। बहुत, आ, वहाँ पे सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं जहाँ पे आप लोग और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। बात बाकी सबसे जरूरी चीज जो करनी है वो क्या है, पढ़ते रहें और रिवाइज करते रहें। ओके, ऑल द बेस्ट।